अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. मेरा नाम रुखसार है और आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ CHICKEN CHILLY GRAVY बनाने की recipe. CHICKEN CHILLY DRY की जो recipe मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर ड्राई वाली जो है मेरे चैनल पर चेक कर सकते हो। और आज जो मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ वो CHICKEN CHILLY GRAVY है, जिसे बनाना निहायत ही आसान है और बहुत आसान तरीके से मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। तो आइए वक्त को ज़ाया ना करते हुए हम देखते हैं कि इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। Recipe स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरी वा, ये वाली recipe जो है कैसी।
तो CHICKEN CHILLY बनाने के लिए मैं यहाँ पे 400 ग्राम जो है चिकन ले रही हूँ, जिसे मैंने धोकर स्ट्रेन कर लिया है और इसके इस तरीके से क्यूब्स में पीसेस करवा लिए हैं। अब हम करते हैं इसे मैरिनेट। मैरिनेट करने के लिए मैंने एक टेबलस्पून भरकर इसमें डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट, दो टेबलस्पून हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लोर भरकर और दो टेबलस्पून हम इसमें डालने वाले हैं मैदा भरकर। और नेक्स्ट हम इसमें डालने वाले हैं अजीनो हाफ़ टी स्पून, ये ऑप्शनल है लेकिन ये डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो टेबलस्पून भरकर हम डार्क सोया सॉस डालेंगे और हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पर विनेगर डाल रही हूँ और एक अंडा इसमें डालेंगे। नमक हम नहीं डालने वाले क्योंकि विनेगर में सोया सॉस में नमक होता है। आप टेस्ट कर लीजिए, अगर आपको कम लगे तो आप डाल सकते हो ये। अब इन तमाम चीज़ों को हाथों की मदद से अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसे रखेंगे हम मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए। तो जब तक मैरिनेट होगा हम चलें करेंगे इसका नेक्स्ट प्रोसेस। नेक्स्ट मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रखी है, उसमें तेल डाल दिया है। तेल जब बहुत अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हमारी जो मैरिनेट की हुई चिकन है उसे हम फ्राई करेंगे। एक बात का यहाँ ध्यान रखना है कि जब हम चिकन फ्राई करेंगे तो इसे हाई फ्लेम पर नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर करना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से कुक हो जाए। क्योंकि जब हम इसका लास्ट प्रोसेस जो करेंगे, जब बघारेंगे, बघारते वक्त में जो है चिकन हमारी ज़्यादा कुक नहीं करना है हमको, इसलिए इसे यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर आराम से जो है मीडियम फ्लेम पर जो है इसे अच्छे से अलट पलट करते हुए फ्राई करना है। ठीक है, तो मैंने इसे कम से कम दस से बारह, दस से बारह मिनट लगेंगे मीडियम फ्लेम पर इसे कुक होने के लिए, फ्राई होने के लिए। हाई फ्लेम पे कर दिया कुक तो हो जाएगी बाहर से क्रिस्पी, बट अंदर से कच्ची लगेगी। तो इस बात का ज़रूर से ध्यान रखिए कि जब आप चिकन फ्राई करें तो उसे जो है मीडियम फ्लेम पर आराम से करना है। तो ये देखिए मैंने दस से बारह मिनट इसे आराम से फ्राई कर लिया है। ये बहुत ही अच्छी बनकर बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है। इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में।
जल्दबाजी कर, करेंगे तो चिकन अंदर से हमारी कच्ची रह जाएगी, तो इसलिए आराम से इस स्टेप का जो है को बराबर से फॉलो करिए। और इसी तरीके से हम बाकी जो हमारी चिकन है उसको भी फ्राई कर लेते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। यहाँ पर मैंने एक बर्तन में जो है दो टेबल स्पून जो है आ, दो टेबल स्पून मैंने यहाँ पर चिली सॉस लिया है और दो टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे मैगी का जो सॉस होता है, केचप जो होता है वो डालेंगे। दो टेबल स्पून चिली सॉस और दो टेबल स्पून जो है केचप डालेंगे हम इसके अंदर। ये सॉस को हमें पहले ही तैयार कर लेना है ताकि बघार के वक्त में ज़्यादा डिफ़िकल्टी ना हो। पहले से हम चीज़ें तैयार कर लेते हैं तो आसानी होगी। और दो टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे डार्क सोया सॉस और साथ ही हम इसमें डालेंगे ब्लैक पेपर, वन टीस्पून डाल रही हूँ मैं यहाँ पर। और साथ ही इसमें भी हाफ़ टी स्पून जाएगा अजीनो नमक, ये भी ऑप्शनल है। और विनेगर जाएगा इसमें हाफ़ टी स्पून। अब इन तमाम सॉसेस को जो मसाले हमने तैयार किए इसे मिक्स करके हम इसे रख देते हैं साइड में। ये तैयार करने से हमें आगे जो बघार के वक्त बहुत आसानी होगी, हम प्रोसेस फास्ट फास्ट कर, कर, कर सकते हैं। ठीक है, इसे हम साइड में रख देते हैं। अब नेक्स्ट हम ले रहे हैं यहाँ पर एक बड़ी प्याज मैंने रफली चॉप कर ली है, ठीक है, बड़ी साइज़ की, और दो शिमला मिर्च इस तरीके से मैंने कट कर लिया। आप कोई भी शेप दे सकते हैं। और बड़ा लहसुन, एक बड़े साइज़ का लहसुन के जो है मैंने बारीक चॉप कर लिया है। तो लहसुन का इस्तेमाल अच्छा करना है ज़्यादा, और उसको जो है बारीक बारीक पीसेस करना बहुत ज़रूरी होता है चाइनीज़ में। और छोटी सी half tea table spoon, half tea spoon जो मैंने ग्रेटेड अदरक ली है और आठ से दस हरी मिर्चें लिए, इसे हमें कट करना है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च लीजिए। और गार्निशिंग के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ प्याज की पत्ती है, ठीक है। अभी चलते हैं। और यहाँ पर जो मैंने दो से ढाई टेबल स्पून जो है कॉर्नफ्लोर है उसे आधा कप पानी में भिगा कर उसकी स्लरी बना ली है। अब चलते हैं बघार का प्रोसेस करने के लिए। कढ़ाई को बड़े से खुले मुँह के बर्तन को हमें गर्म करना है। चाइनीज़ कभी भी बड़े खुले मुँह के बर्तन में और हाई फ्लेम पर कुक करना चाहिए। अगर आप इसका फ्लेम जो है लो रखेंगे तो इसमें मज़ा नहीं आएगा। और जो जब बघार करने से पहले चेक कर लेना कि हमारा तेल बहुत अच्छा गर्म होना चाहिए। ठंडे तेल में बिल्कुल भी आप कोई भी चीज़ ना डालें। जैसे ही तेल हमारा गर्म होता है हम सारी चीज़ें बैक टू बैक डालने वाले हैं। सबसे पहले मैंने लहसुन डाला है, फिर अदरक डाले। बस कुछ सेकंड के लिए इसे सौटे करना है और फिर बाकी की चीज़ें भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले हम प्याज डाल देंगे इसमें, हरी मिर्च डाल देंगे इसमें, मिक्स करेंगे फास्ट फास्ट इसको तमाम चीज़ों को। अब हम इसमें पानी डाल के जो हमारा सॉस था वो हम इसमें डाल देंगे। जो हमने सॉसेस तैयार किए थे वो एक कप पानी के साथ में उसे डाल देंगे, ठीक है। नेक्स्ट हम इसमें ऐड करेंगे कॉर्न स्लरी। स्लरी डालने के साथ में हमें इसे फास्ट फास्ट जो है मिक्स करना है। जब तमाम चीज़ें हमारी मिक्स हो जाएगी तमाम चीज़ें मिक्स होने पर हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। शिमला मिर्च बहुत पहले नहीं डालना है, नहीं तो बहुत गल जाती है। उसके बाद चिकन डाल देंगे हम इसमें, जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था। हाई फ्लेम पर ही इसे कुक होने देंगे। अब इसका कलर चेंज हो गया है पानी डालने के बाद, लेकिन जैसे जैसे ही पकता जाएगा इसका कलर जो है बदल जाएगा। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे जोश आने तक के, एक जोश आने तक की कुक किया है। तो हमारी ये टेस्टी और बहुत बेहतरीन और खुशबूदार CHICKEN CHILLY बनकर तैयार हो गई है। तो अब हम इसे करते हैं डिश आउट और उससे पहले हम इसमें डाल देते हैं प्याज की पत्ती जो हमने रखी थी। तो ये खुशबूदार और टेस्टी हमारी जो है CHICKEN CHILLY GRAVY बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे करते हैं डिश आउट।